हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे अभी सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियो को मिस ना करने के लिए बेल आइकन दबाएँ। तो आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं, चैप्टर नंबर टू, इसका नाम है from hunting gathering to growing food की जो सबसे पहले जो हमारे आदिवासी हुआ करते थे, जो लोग हुआ करते थे, उन्होंने पहले शिकार करना शुरू किया, ठीक है, क्योंकि जंगलों में उनको खाने को कुछ मिलता नहीं होगा। फिर जंगलों से उन्होंने थोड़े बहुत फल फ्रूट खाने शुरू कर दिए। फिर धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, वो एक जगह पर बस गए, खेती बाड़ी करनी शुरू कर दी, उन्होंने जो पशु थे उनको पालना शुरू कर दिया। तो ये सारी प्रक्रियाएँ कैसे कैसे स्टार्ट हुई, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि जो हमारी पहले सभ्यताएँ थी वहाँ पर कहाँ कहाँ पर ऐसी जो लोग थे वो कहाँ कहाँ पाए गए थे, इन सभी के बारे में इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो ये जो चैप्टर हमारा शुरू होता है वो है तुषार ट्रेन की जर्नी से, कि जो तुषार नाम का एक लड़का है ये ट्रेन में बैठा हुआ है और ये जा रहा है, ठीक है। सो ये दिल्ली से चेन्नई जा रहा था, अपने कज़न की जो इसकी वेडिंग थी उसकी शादी में जा रहा था। तो वहाँ पर उसने जब वो ट्रेन से जा रहा था तो इसके जो अंकल थे उन्होंने क्या कहा कि तुम्हें पता है कि जो ट्रेन थी वो अभी डेढ़ सौ साल पहले से ही चलनी शुरू हुई है, कि अभी डेढ़ सौ साल ही हुए हैं जब इन ट्रेन का आविष्कार हुआ है, और बसें जो चली हैं मेरे को लगता है कि अभी अभी कुछ दशक ही हुए हैं जब से ये जो बसें हैं वो चलनी शुरू हुई हैं। तो तुषार बड़ी हैरानी से पूछना उस, पूछा उसने अपने अंकल से कि क्या फिर उससे पहले जो लोग ट्रैवल ही नहीं करते थे? तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, ऐसी बात तो नहीं है कि भाई ट्रैवल तो ज़रूर किया करते थे। और इसी से हमारा चैप्टर शुरू हो जाता है कि उस टाइम पर भी लोग ट्रैवल किया करते थे। तो ये जो हंटर गैदरिंग का जो काम किया करते थे, इन्होंने धीरे धीरे फूड उगाना शुरू कर दिया, खेती बाड़ी करनी शुरू कर दी, जानवरों को पालना शुरू कर दिया। धीरे धीरे अगर वो उस टाइम पर ऐसी काम, ऐसे काम ना किए होते तो आज हमें फसलें भी ना मिलती जो आज हम घर में खा रहे हैं। तो सबसे पहले the earliest people why were they on the move, कि उन्हें एक जगह से दूसरी जगह जाना क्यों पड़ता था, ठीक है। तो एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाते थे वो, तो इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। तो वो खा, क्या खाया करते थे, वो जंगली जानवरों को मारकर खाया करते थे, मछलियाँ पकड़ लेते थे, या बर्ड्स, या फिर जो फल फ्रूट्स होते थे उनको इकट्ठा कर लिया करते थे, या फिर कई पेड़ों की जो जड़ें होती हैं उनको खाया करते थे। जैसे कि आजकल हम कैरेट जो होती है, ठीक है, कैरेट या रेडिश होती है जो, वो वो भी तो रूट्स ही है ना, रूट्स जो फ्रूट जो भी हमारी वेजिटेबल है उसका रूट का पार्ट है, हम उसे खाते हैं सैलड के रूप में, ठीक है। तो जैसे कि नट्स हो गए, सीड्स हो गए, या फिर लीव्स, स्टॉक्स एंड एग्स, तो ये सारी चीज़ें वो उस टाइम पर खाया करते थे। और वो एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाया करते थे, इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं कि क्या पता वहाँ पर जो जो भी वहाँ पर जानवर पकड़ रहे हों, ठीक है, जानवरों को पकड़ कर खा रहे हों, ठीक है, उनको पका कर वो वहाँ पर ख़त्म हो जाए, फिर कि सभी जानवर मर जाएंगे, वहाँ पर जो प्लांट्स हैं, वहाँ पर जो फल फ्रूट्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाएं, वहाँ पर जितने और सारे रिसोर्सेज हैं वो सारे वहाँ पर ख़त्म हो जाएं। और भी बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि वहाँ पर कोई आ, पानी है, ठीक है, जल है, वो जल सूख गया हो, यहाँ पर फ्लड आ, कोई भी और भी नेचुरल डिजास्टर आ गया हो, इसलिए उनको एक जगह से दूसरी जगह मूव करना पड़ता था। और कई बार वो जो जानवर होते थे उनके पीछे पीछे भी चले जाया करते थे, जिनसे, जिनके कारण वो दूसरी जगह पहुँच जाया करते थे। ये बहुत सारे रीज़न है जिसके कारण वो एक जगह से दूसरी जगह चले जाया करते थे। तीसरा रीज़न हमने पढ़ ही लिया कि मौसम में बदलाव के कारण भी उनको एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता था। जैसे कि प्रवासी पंछी होते हैं, ठीक है, प्रवासी बर्ड्स होते हैं, माइग्रेश माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं, उनको भी तो एक जगह से दूसरी जगह मूव करना पड़ता है, इसी तरह वो भी करने लग गए होंगे। और जो वहाँ पर प्लांट्स और एनिमल्स थी, वहाँ उनको पानी की ज़रूरत होती थी, तो कई बार वो ये सारी जगह सूख जाती थी, ठीक है। जो लेक्स थे, स्ट्रीम थे और रिवर्स थी, कई बार ये सभी, कई बार तो इनको ये सारा टाइम वहाँ पर पानी मिलता रहता था। और कई बार वो जो पेरेनियल रिवर्स होती हैं, जो सारा साल बहने वाली नदियाँ होती हैं, वो नहीं होती होंगी, सीजनल वहाँ पर रिवर्स होती होंगी, जो कि सिर्फ किसी विशेष मौसम में ही वहाँ पर पानी आता होगा, इसलिए उनको एक जगह से दूसरी जगह वहाँ पर जाना पड़ता था। How do we know about these people, कि हमें इन लोगों के बारे में पता कैसे चलता है कि ऐसी कौन सी बातें देखकर कि हम कल ही हमने जो चैप्टर पढ़ा था हिस्ट्री का, उसमें हमने क्या पढ़ा था कि जो आर्कोलॉजिस्ट होते हैं वो स्टडी करते हैं बहुत सारी चीज़ों की, जिससे वो बताते हैं कि ये पर्सन है या फिर कोई भी जो यहाँ पर कैसे लोग रहा करते होंगे। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि वो वहाँ पर जो हमें आर्कोलॉजिस्ट हैं उनको टूल्स मिलते हैं स्टोन के, ठीक है, पत्थरों के औजार मिलते हैं जिनसे वो अंदाज़ा लगाते हैं। यहाँ पर उनको लकड़ियाँ या फिर हड्डियाँ मिलती हैं जिनसे वो अपनी जो इन्वेस्टिगेशन है उसी के मदद से वो करते हैं। और यहाँ पर उनको और कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि सम ऑफ this stones, कि ये जो स्टोन टूल हुआ करते थे इनसे वो क्या काम किया करते होंगे, तो इनसे वो मीट काटने का काम करते थे, ठीक है। एंड बोन, स्क्रैप बार्क, की जो लकड़ियों से बार्क को निकालने का काम करते थे। And hide animal skins, chop fruits, की जो फल फ्रूट्स हुआ करते थे उनको निकालने का, या फिर जो जानवरों की जो चमड़ी होती थी उनको निकालने का ये काम किनसे किया करते थे, ये छोटे-छोटे औजार जो इन्होंने पत्थरों के बनाए थे उनसे ये किया करते थे। और other tools were use to chop wood, उनके और भी औजार थे, उनसे वो क्या किया करते थे, लकड़ियाँ काटा करते थे या फिर उनको जला, फिर उनको जलाया करते थे। तो ये इसी इन्हीं लकड़ियों से कई बार एक अपने घर भी बना लेते थे या फिर टूल्स बना लेते थे। आपको यहाँ पर कुछ टूल्स दिखाई दे रहे होंगे। टूल्स, स्टोन टूल्स में also have been used for left, कि ये जो स्टोन टूल्स है लेफ्ट में और जो राइट में है ये खुदाई करने के लिए, या फिर ये आपको दिखाई दे रहा है ना कि ये कुछ सिलाई टाइप की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। तो ये इन्होंने इतना छोटा है जैसे कि सुई का काम करते हैं ना, कपड़े सिलने का काम जो कि जानवरों के स्किन से किया जाता है, जैसे कि वो लोग पहले या फिर पत्ते, पत्तों को या फिर जानवरों की जो स्किन हुआ करती थी, जानवरों की खाल हुआ करती थी, उनको पहन लिया करते थे। तो उनको सिलने का काम किससे किया करते थे, इन्हीं औजारों से, ठीक है। उन्होंने सुई टाइप की बनाई हुई थी। तो यहाँ पर एक हम मैप देखेंगे, तो यहाँ आपको हमें मैप में कौन कौन सी जगह देखने को मिलेंगी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक बुर्ज होम है, मेहरगढ़, यहाँ पर कोल्डी हवा, महागढ़, चिरांद बिहार में है, यहाँ पर कोलकाता आपको दिखाई दे रहा होगा, दाऊजली, हेडिंग्स, मुंबई, इनाम गांव, होंगसी, कुरनूल केव्स, ब्रह्मगिरी, पायमपल्ली, अदिलाचूर, हल्लौर, ठीक है। ये तो सारी जगह हैं। ये भीमबेटका महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में। तो ये सारी जगह हैं जब में देखने को मिलती हैं और ये जगह आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। जैसे कि वो पूछ लेंगे पैलियोलिथिक साइट्स कौन कौन सी हैं, तो आपने याद रखना है जो पैलियोलिथिक साइट्स हैं पूरा पाषाण काल की जो जगहें हैं, ठीक है, साइट्स क्या होती हैं जहाँ पर इनको कोई ना कोई चीज़ें मिली हैं। तो जो पैलियोलिथिक साइट्स अभी हम इनके बारे में देखेंगे कि जो पैलियोसिटिक पैलियोलिथिक साइट्स हैं वो कितने से कितने टाइम के बीच में थी, तो वो लगभग 20 साल से लेकर 12,000 के बीच बीच में थी। और जो न्योलिथिक साइट्स थी और जो मेगालिथिक साइट्स थी, इनके बारे में हम जो टाइम पीरियड है वो भी वो काफ़ी पूछते हैं, तो इनके बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं पैलियोलिथिक साइट्स कौन कौन सी हैं। पैलियोलिथिक साइट्स में कुरनूल केव्स हैं, हुंसकी है और यहाँ पर आपको भीमबेटका दिखाई दे रहा होगा। अब बात करेंगे न्योलिथिक साइट्स की, जो यहाँ पर नौपाषाण काल वाली जो जगहें मिलती हैं वो कहाँ कहाँ मिलती हैं। एक तो आपको मेहरगढ़, बुर्जहोम, चिरांद, डावजोली, कोल्डी हवा, महागढ़ और यहाँ पर आपको दिखा रहा होगा हल्लौर, एक आपको आपको यहाँ पर दिख रहा है पय्यमपल्ली। आपको दो तीन बार आप ये वीडियो देख वीडियो देख लेंगे तो आपको ये याद भी हो जाएंगे। वैसे तो न्योलिथिक साइट्स तो हमने देख ली, अब देखेंगे हम मेगालिथिक साइट्स कौन कौन सी है। अधिच्छा नलूर, ठीक है, और यहाँ पर ब्रह्मगिरी, ये दो जगह हैं। और यहाँ पर एक अर्ली विलेजेस सबसे पहले कहाँ कहाँ गांव पाए गए थे, तो ये इनाम गांव में पाए गए थे। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है, आपने वैसे ध्यान रख लेना है। और यहाँ पर मॉडर्न सिटीज़ कौन कौन सी थी उस टाइम पे, मुंबई और कोलकाता। तो चलिए देखते हैं अब जो ये भीमबेटका है वो कहाँ है, ये मध्य प्रदेश में है। ये एक ओल्ड साइट है, ठीक है। यहाँ पर आपको गुफाएं मिलती हैं, यहाँ पर लोग रहा करते थे। उन वो यहाँ पर गर्मी होती थी या फिर जब भी बारिश हुआ करती थी या हवाओं से बचने के लिए यहाँ पर वो लोग रहा करते थे। और ये जो जगह है ये कहाँ, नर्मदा नदी के किनारे, हमें जो नर्मदा घाटी है उसके किनारे देखने को मिलती है। तो वहाँ पर वो लोग क्यों रहा करते होंगे, क्योंकि वहाँ पर उनको पानी की कमी नहीं होती होगी। यहाँ पर आपको एक स्टोन दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये आपको एक, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक पर्सन है जो कि जानवरों का शिकार कर रहा है। इन्हीं को देखकर ही तो वो अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि वो पहले लोग शिकार किया करते थे, फिर उन्होंने फसलें उगानी शुरू की। तो ऐसे हमें जो साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है, उसी से वो जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो स्टडी करके बताते हैं। तो यहाँ पर और भी सारी बहुत सारी केव्स मिलती हैं मध्य प्रदेश में, साउथ एंड उत्तर प्रदेश में। अब ये बात करेंगे ये साइट्स क्या होती हैं। अब अभी हमने ऊपर देखा था ना साइट्स, ठीक है, ये जितनी हमने ये जगह डिस्कस की, बुर्जहोम, मेहरगढ़, भीमबेटका, इनाम गांव, हुंसकी, कुरनूल केव्स, ब्रह्मगिरी, पय्यमपल्ली, कोल्डी हवा, चिरान, दाउजोली, हेडिंग, हल्लौर, ये सभी क्या हैं, ये सभी साइट्स हैं। अब ये साइट्स क्या होती हैं, ये ऐसी जगह होती हैं जहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखने को मिलती हैं, जैसे कि टूल्स हो सकते हैं, औजार, या फिर पोर्ट्स, कुछ मिट्टी के बने बर्तन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर कोई यहाँ पर अवशेष बिल्डिंग के या फिर कोई और भी चीज़ें हो सकती हैं जो पहले लोग इस्तेमाल किया करते थे, अब अभी हमें वो साक्ष्य के रूप में मिल रही हैं। जब भी आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो जब इन्वेस्टिगेशन करते हैं, जब भी वो वहाँ पर सर्च करते हैं तो उन्हें ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं। और वो कहाँ चीज़ें मिलती हैं? वो ब्यूरिड की ज़मीन के अंदर हमें अंदर वाली साइड में हमें मिलती हैं कि उनकी खुदाई करने के बाद ही हमें ये सारी चीज़ें मिल पाती हैं। So finding about the fire, तो यहाँ पर हमें आग के अवशेष भी मिले हैं और इससे हमें पता लगता है कि लोग जो वहाँ के थे वो आग से बहुत ही अच्छी तरह से अवगत थे कि उनको आग के बारे में काफ़ी कुछ पता था और इसी आग का वो इस्तेमाल करते थे जानवरों को, जानवरों से बचने के लिए और मीट के लिए, मीट पक-, अपना मीट को रोस्ट करने के लिए, पकाने के लिए इसका यूज़ किया करते थे। और लाइट, जो इनका सोर्स ऑफ लाइट था वो भी फायर के रूप में इसको किया करते थे। और हम नेम्स एंड डेट्स इनके बारे में भी देख लेते हैं कि जो सबसे जो आर्कोलॉजिस्ट है वो उन्होंने कुछ नाम दिए हुए हैं, जैसे कि पैलेोलिथिक, ठीक है। पैलेोलिथिक क्या है? पैलेोलिथिक दो शब्दों से मिलकर बना है, palaeo means old, lithos means stone, की पूरा पाषाण काल, कि ये सबसे पुराना टाइम है। अभी हमने ऊपर देखा था ना कि पैलेोलिथिक साइट्स मिली हैं, ठीक है। पैलेोलिथिक साइट का मतलब क्या है? पूरा पाषाण के टाइम है। और ये टाइम कब किन किन के बीच में है? ये जो टाइम है ये दो मिलियन से लेकर लगभग बारह हज़ार साल पहले का टाइम है। आपने इन बातों को बड़े ध्यान से सुनना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो कई बार ऐसा पूछ लेता है कि सबसे लॉन्ग पीरियड कौन सा था हिस्ट्री में, तो आपने बताना है कि वो दो मिलियन से बारह हज़ार के बीच वाला जो टाइम था वो कौन सा टाइम था, उसे कहते क्या हैं। तो आपने याद रखना है पैलेोलिथिक पूरा पाषाण काल दो मिलियन से बारह हज़ार साल पहले, मतलब कि बीस लाख साल से बारह हज़ार साल पहले के बीच वाला जो टाइम है उसे हम पैलेोलिथिक साइट्स कहते हैं। पैलेो का मीन मतलब होता है पुराना, लिथो, लिथोस जो होता है पाषाण, उसे कहते हैं हम पत्थर। तो ठीक है, अभी हम देखेंगे द लॉन्ग स्ट्रेच, ये लगभग इसको भी तीन भागों में बांटा हुआ है, इसके बीच में हम ज़्यादा जाएंगे नहीं, ठीक है। इसको हम इतना याद कर लेंगे कि 99% ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री इसमें ही पाई जाती है। किसमें? जो पैलेोलिथिक साइट है, जो पैलेोलिथिक पीरियड है, वो लगभग 99% ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री को कवर करता है। और जो पीरियड दूसरा पीरियड है वो कौन सा है? वो लगभग बारह हज़ार साल पहले और दस हज़ार साल के बीच का जो टाइम है। अब आपको यहाँ पर याद रखना है दो मिलियन से बारह हज़ार तो हमने देख लिया, बारह हज़ार और दस हज़ार के जो बीच वाला जो टाइम है उसे हम मैसोलिथिक पीरियड कहते हैं। इसे मिडल स्टोन एज भी कहा जाता है। और इसमें जो स्टोन टूल्स पाए जाते हैं, इसमें हमें क्या पाए जाते हैं, जो पत्थर के औजार देखने को मिलते हैं वो बहुत ही छोटे किस्म के हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पर थोड़ा सा कॉरिलेट कर सकते हैं कि जो फर्स्ट एज थी, ठीक है, पैलियोलिथिक एज, तो इसमें कुछ बड़े औजार पाए जाते होंगे। अब ये जो दूसरी एज है बारह हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच वाली एज, इसे हम मैसोलिथिक एज पीरियड कहते हैं। इसमें जो हमें औजार मिलते हैं उसमें हमें थोड़ी सी सफाई देखने को मिलती है, वो थोड़े से तराशे हुए बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाले वो जो हमें मैसोलिथिक एज में पाए जाते हैं। कौन कौन सा इसका पीरियड याद रखना है, बारह हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में। ये टाइनी है, इसको हम माइक्रोलिथ्स भी कहते हैं। माइक्रोलिथ्स क्या है? जैसे कि सॉज एंड सिकल्स, ठीक है, दाती वगैरह। At the time older varieties of tools continue to be in use, की और भी यहाँ पर काफ़ी टूल्स को इस्तेमाल किया जाता था। अब लास्ट में आ गया थर्ड, ठीक है, थर्ड पीरियड कौन सा था, ये लास्ट स्टेज है, ये दस हज़ार साल पहले वाली एज है, ठीक है। कौन कितने टाइम पहले, टेन थाउजेंड ईयर अगो। इसको हम नियोलिथिक नवपाषाण कहते हैं। अब न्यू का क्या मतलब है, ठीक है, अगर आप इसको नाम को ही पढ़ पा रहे हो, इसमें थोड़ा सा नया नहीं लग रहा, नया, ठीक है, न्यू मतलब ये सबसे लेटेस्ट जो एज थी ये दस हज़ार साल पहले की थी। तो इसमें यही था, आपने इसको याद रखना है। अभी हम इसके बारे में एक और बार डिस्कस कर लेंगे कि इसके बीच बीच में जो ये पीरियड पाए जाते हैं, वो जो जगहें हैं, जो साइट्स पाई जाती हैं, वो कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, वो कई बार एग्जाम में पूछता है, तो आपने इनका ध्यान रखना है। अभी हम देखेंगे अ चेंजिंग एनवायरनमेंट, कि जो ये हमारा पर्यावरण है वो कैसे कैसे बदलना शुरू हुआ। तो लगभग बारह हज़ार साल पहले यहाँ पर आपको काफ़ी जो जलवायु है उसमें बदलाव देखने को मिला, जो यहाँ पर कंडीशंस थी आपको यहाँ पर देखने को मिला कि जो घास फूस थी, वहाँ का जो ग्रासलैंड था, जो घास के मैदान थे, वो वहाँ पर उगने शुरू हो गए। और इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर जो डियर थे, जो यहाँ पर ये सारे जानवर थे, डियर, एंटीलॉप, बकरियाँ, शिप्स, कैटल, ठीक है, ये जो सारे पशु थे वो वहाँ पर आने लग गए, ठीक है। तो घास थी तो वो उसको ही खाएंगे ना, तो ये घास खाकर जीवित रहने लग गए। तो उसके बाद क्या हुआ, जो उसका शिकार किया करते थे जो लोग, क्योंकि पहले लोग एक जगह से दूसरी जगह जानवरों के पीछे भी तो चले जाया करते थे, तो उनको उन्होंने वो देखा कि अच्छा ये जो जानवर हैं ये घास खाकर रह रहे हैं, तो वो who hunted these animal now followed them, कि उन्होंने उसका पीछा किया और उनके जो फूड हैबिटेट्स हैं कि वो कौन से सीजन में खाना, इनका खाना खाते हैं, कौन से सीजन में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो उन्होंने इसके बारे में थोड़ा सा सोचना शुरू किया और उनको पालना शुरू कर दिया, ठीक है। उन्होंने उसको पालतू बना लिया और इन्होंने क्या किया, फिशिंग आल्सो बिकम इंपॉर्टेंट, कि उन्होंने फिशिंग एक जगह पे रह के इन सभी जानवरों को पालना शुरू कर दिया। अब बात आती है the beginning of farming and herding, कि ये जो जो जानवर थे इनको पालना और जो खेती बाड़ी का जो काम था, जो फार्मिंग का काम था, वो कैसे शुरू हुआ, तो इसको हम देखेंगे। तो ये जो इन्होंने ये जो काम था इसको कैसे शुरू किया कि पहले, सबसे पहले तो इन्होंने देखा कि जो इनकी जो महिलाएं हुआ करती थी, ठीक है, इनके परिवार में, वो, वो खाना ऐसे ही ढूंढने जाया करती थी। तो उन्होंने नोटिस किया कि यहाँ पर कुछ फसलें हैं, ठीक है, वो अपने आप ही उग गए, उग गए हैं प्राकृतिक क्रॉप्स तौर पे, जैसे कि हम कई बार आसपास भी अपने देखते हैं तो कुछ घास फूस होते हैं जो अपने आप ही ग्रो करने लग जाते हैं। तो उन्होंने देखा कि अच्छा यहाँ पर ये अपने आप ही उग गया। तो धीरे धीरे उन्होंने नोटिस किया, जैसे कि साल हुए, महीने हुए, तो उन्होंने देखा कि अच्छा इसके टाइम में ऐसे है, तो उन्होंने उसको तोड़कर घर लाया और उसके जो अनाज थे उनका उन्होंने फूड बनाया। अब उनको धीरे धीरे उसको उगाना भी सीख लिया। जब वो पक गए, कब उसकी देखभाल करनी है, सारा सारी बातें उन्होंने धीरे धीरे सीख ली। अब ऑब्वियस सी बात है, अब एक जगह पर उनको खाना मिलने लग गया, अब उन्होंने कुछ जानवर भी रख लिए, तब उनको उन्होंने पालना शुरू कर दिया, ठीक है। जो जानवर थे, अब वो जानवर भी उनको ही पालते थे जो कि ज़्यादा खतरनाक नहीं हुआ करते थे, छोटे छोटे उनके दांत हुआ करते थे। उन्होंने देखा कि अच्छा ये जानवर है, ये हमें कोई हानि नहीं पहुंचा रहा, तो उसको इन्होंने पास आकर थोड़ा सा भी टेंडरनेस टेंडरनेस बढ़ाई और उनको पालना शुरू कर दिया। जैसे कि वो कौन कौन से जानवर थे, आप देखेंगे शिप थी, गॉड थी, कैटल, ठीक है, जो जानवर और पिग भी था कि जो जानवर उनको हानि नहीं पहुंचाते थे, जो शाकाहारी हर्बीवोर्स जो जानवर होते हैं वही जानवर इनको वो पाला करते थे। और ये जो जानवर होते थे इनको बचाया भी करते थे, क्योंकि इन पालतू जानवरों को जो जंगली जानवर हुआ करते थे वो उन पर हमला किया करते थे और ये जो लोग थे इनको बचाया करते थे, ठीक है। अब आ गया डोमेस्टिकेशन के जो पालतू था, ये जो लोगों ने पालना शुरू किया इन जानवरों को, ये कैसे पालना शुरू किया और ये जो वर्ड था वो कैसे डेरिव किया हो के हुआ, तो हमें ये देखने से पता लगता है कि जो भी यहाँ पर जानवर हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है, तो इन्होंने ये कैसे पालना शुरू किया। इन्होंने देखा कि सबसे पहले तो जब इन्होंने खेती वगैरह करनी शुरू कर दी, इन्होंने पेड़ पौधे उगाना शुरू कर दिया, फसलें उगानी शुरू कर दी, तो इससे इनको जो जानवर थे, ठीक है, ये जानवर और फसलें वही उगाते थे जिनसे इनको ज़्यादा हानि नहीं हुआ करती थी, क्योंकि वहाँ पर कुछ हार्मफुल वहाँ पर आपको प्लांट्स भी देखने को मिलेंगे, तो वो उनसे दूरी रहा करते थे। और ये जो डोमेस्टिकेशन की प्रोसेस है ये लगभग बारह हज़ार साल पहले चली थी, ठीक है। और जो आज हमें फूड मिल रहा है ये सारा डोमेस्टिकेशन की प्रोसेस के कारण ही हो पाया, क्योंकि डोमेस्टिकेशन उन्होंने धीरे धीरे जानवर पालने शुरू किए, खेती बाड़ी शुरू करी, इसलिए आज हमें ये जो फसलें खाने को मिल रही हैं इसीलिए मिल रही हैं। A new way of life, ठीक है। If you plant a seed you will notice that it will take some time, कि अगर हम कोई भी फसल उगाते हैं तो इसको ग्रो करने में थोड़ा टाइम लगता है, कुछ दिन लगते हैं। और इन्होंने इसी बात को नोटिस किया और इसी तरह इन्होंने फसलें उगाना फसलें उगानी शुरू कर दी। तो इन्होंने धीरे धीरे इन प्लांट्स की देखभाल शुरू की, इनको पानी देना शुरू किया। वीडिंग क्या होती है कि जो घास फूस होती है उसको काट दिया, ठीक है, जो भी इन्होंने फसलें उगाई थी। और जो जानवर होते थे, driving away animals and birds till the grain ripened, की ये जानवरों और बर्ड्स को पास नहीं आने देते थे जब तक इनकी फसल तैयार ना हो जाए। तो इसी तरह इन्होंने धीरे धीरे ये सारी बातों को ध्यान में रखते हुए सारा कुछ ही सीख लिया था। फिर इन्होंने धीरे धीरे क्या किया, जो ये फूड था, ठीक है, और ये जो बीज थे इसको इन्होंने स्टोर करना शुरू कर दिया। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, इसके लिए उन्होंने जो बड़े बड़े बर्तन थे, ठीक है, जैसे कि क्ले पोट्स थे, वो बनाने शुरू किए और इसको इसमें अनाज रखकर वो धरती के नीचे इसको गाड़ दिया करते थे। तो इस तरह इन्होंने स्टोर करने की प्रक्रिया को भी उस टाइम पे ही बड़ा अच्छे ढंग से सीख लिया था। अब स्टोरिंग एनिमल, कि जो जानवरों को कैसे पाला करते थे, ये इनको पता है कि जानवरों को बड़े ही ध्यान से रखा करते थे, उनसे उनको दूध मिला करता था, सोर्स ऑफ फूड हुआ करते थे, मीट मिलता था, ठीक है। तो इससे ये स्टोर ऑफ फूड इनका ये भी एक हिसाब से जो स्टोरिंग एनिमल इनका स्टोर ऑफ फूड बन गया। तो हमने वो ऊपर वाली जितनी भी जगह देखी थी जो ब्लू स्केयर्स थी, वो क्या कौन सी साइड थी, यहाँ पर आर्कोलॉजिस्ट को कौन कौन से एविडेंस मिले हैं जहाँ पर जो फार्मर हैं और जो वहाँ पर हर्डर्स हैं वो उनको वहाँ पर ज़्यादातर देखने को मिले हैं। जैसे कि यहाँ पर एक प्रेजेंट डे कश्मीर में हमें देखने को मिलता है जिसका नाम बुर्ज होम है, ठीक है।
और यहाँ पर हमें कुछ जो अनाज हैं वो भी जले हुए मिलते हैं। तो इससे हमें ये पता लगता है कि यहाँ पर शायद पहले से अनाज उगाए जाते होंगे। तो इन्हीं बातों से हमें जो आर्कोलॉजिस्ट हैं ये हमें बताते हैं कि यहाँ पर ये ऐसी ऐसी चीज़ें मिलती होंगी। टुवर्ड अ सेटल लाइफ और जो आर्कोलॉजिस्ट हैं यहाँ पर उनको घर और जो यहाँ पर और भी बहुत सारी साइट्स हैं इनके भी यहाँ पर उनको काफ़ी जगह देखने को मिलती है, जैसे बुर्ज होम जो अभी कश्मीर में है, ठीक है, जो बुर्ज होम पहले हुआ करती थी वो कहाँ पर है, वो कश्मीर में है। यहाँ पर लोगों ने पिट हाउस, ठीक है, जो गर्त, जो मिट्टी के जो हाउस हुआ करते थे, जो घर हुआ करते थे, उसको धरती के नीचे खोद कर उसको बनाया करते थे ताकि उसमें ठंडक बनी रहे और यहाँ पर जो लोग हैं वहाँ पर वो रह सकें, कि वो उनको गर्मियों में भी और सर्दियों में वो बहुत ही काम दिया करते थे। और यहाँ पर आर्कोलॉजिस्ट ने यहाँ पर एक और बात ढूंढी है कि जो कुकिंग है वो घर के अंदर भी और बाहर भी की जाती थी, ठीक है। इसका मतलब तो यही है कि मौसम के अनुसार वो लोग वहाँ पर खाना बनाया करते थे। और यहाँ पर लोग राइस और लेंटिल्स को बहुत ही ज़्यादा खाया करते थे। और यहाँ पर जो लोग थे वो उन्होंने कपड़े बुनने का भी काम यहाँ पर शुरू कर दिया था। और यहाँ पर और सारे मटेरियल जैसे कि यहाँ पर कॉटन हो गया, जो कपास होती है, इसको भी उगाने का काम इन्होंने शुरू कर दिया था। और यहाँ पर जो लोग थे बहुत साल बहुत सारी जगहों पर जो मैन एंड वुमेन थे वो अभी भी यहाँ पर शिकार किया करते थे। और कई जगहों पर वहाँ पर जो लोग थे उन्होंने फार्मिंग वाला काम शुरू कर दिया था। अब यहाँ पर हम एक केस पढ़ेंगे, closer look to living in dying in Mehrgarh, कि यहाँ पर एक मेहरगढ़ था जगह, उसके बारे में हम देखेंगे। ये this site is located in the fertile plain, कि ये जो जगह थी ये एक बहुत ही उपजाऊ जगह थी, उपजाऊ मैदान थे, वहाँ पर ये स्थित है। कहाँ पर? बोलन पास के पास, जो बोलन दर्रा है उसके पास में ये स्थित है, which is one of the most important route in the to into Iran, कि यहीं से ईरान को जाना हो तो वहाँ से हम जा सकते हैं। जो मेहरगढ़ है वो probably one probably one of the place where people learn to grow barley and wheat, की बार्ले और जो वहाँ पर जो वीट थी सबसे पहले वहाँ पर ही शायद वहाँ पर लोगों ने सीखा होगा कि वो कैसे उगाई जाती है और वहाँ पर जो शिप्स और गोट्स होती हैं उनको कैसे पाला जाता है, वो वहीं पर शायद शुरू हुआ होगा। और यहाँ पर हमें यह भी देखने को मिलता है जो वहाँ के जो गाँव हुआ करते थे सबसे पहले वहीं पर बने होंगे। सो यहाँ पर जो साइट्स पाई जाती हैं, many animals bones were found, यहाँ पर हमें ज़्यादातर हड्डियाँ और जो जानवरों की हड्डियाँ हैं वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं, जो जान, जंगली जानवर हुआ करते थे, जैसे कि डियर हो गया, हिरन, पिग हो गया, और जो शिप्स और गोट्स होती हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और जो मेहरगढ़ है यहाँ पर हमें रेक्टेंगुलर हाउसेज भी मिलते हैं, स्क्वेयर, या फिर आपको यहाँ पर एक इमेज भी दिख रही होगी, ये आपको दिख रहा है ना, ये स्क्वेयर टाइप का दिख रहा है, या फिर स्क्वेयर, या फिर यहाँ पर हमें रेक्टेंगुलर हाउस भी दिखा करते थे, जिससे हमें कुछ ऐसी भी सजेशन मिलती है कि यहाँ पर शायद वो अपने फूड को स्टोरेज स्टोर करने के लिए यहाँ पर इनको बनाया करते थे। और यहाँ पर आपको ये भी याद रखना है कि जो मेहरगढ़ में लोग थे वो पूर्ण जन्म में विश्वास रखा करते थे कि कई बार जैसे कि कोई पर्सन की डेथ हो गई तो उसके साथ वो चीज़ें उसके साथ ही दबा करते दबा दिया करते थे। जैसे कि अगर पर्सन गरीब है तो उसके साथ तो वो आम सी नॉर्मल सी चीज़ें दबाया करते थे। अगर कोई पर्सन अमीर है, जैसे जैसे कि यहाँ पर आपको एक इमेज दिख रही है, यहाँ पर एक गॉट है, ठीक है, यहाँ पर बकरियों को भी यहाँ पर दफना दिया गया था किसी पर्सन के साथ। क्यों? क्योंकि शायद उन्होंने ऐसा सोचा कि आ, शायद उसको मरने के बाद भूख लग जाए, ठीक है, ऊपर जाकर, ठीक है। तो ये इनके विश्वास थे, ऐसा इस किताब में लिखा हुआ है। So perhaps in the belief that there is some form of life, तो ये दूसरी जन्म में, ठीक है, ये दूसरे जन्म में विश्वास रखा करते थे कि ये अगर आ, किसी पर्सन को कोई जैसे कि रिच पर्सन है तो उसके साथ बहुत सारा वेल्थ उसके साथ गाड़ दिया जाता था, जिसके कारण वो नेक्स्ट जन्म में उसे वो सारा जो धन है वो नेक्स्ट जन्म में प्राप्त हो जाएगा। तो ये ऐसा उन लोगों का मानना था। वो कौन सा मानना था, कौन से लोगों का, मेहरगढ़ के लोगों का। और यहाँ पर हमें बहुत सारी सर्वल ब्यूरियल्स यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं। और यहाँ पर एक केव पेंटिंग्स है फ्रांस में हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर एक फ्रांस में एक पेंटिंग थी जिसको एक चार स्कूली बच्चों ने ढूंढा था। ये लगभग पेंटिंग है, ये बीस हज़ार साल से दस हज़ार साल के बीच की है। और यहाँ पर हमें ये देखने को मिलती है, यहाँ पर हमें जो जानवर हैं जैसे कि वाइल्ड हॉर्स है, और भी यहाँ पर बहुत सारे जानवर थे, कैटल थे, बायसन, वुली राइनोसोर्स, रेनडियर, बियर, ये सभी हमें यहाँ पर जो चमकीले रंग होते हैं उनका इस्तेमाल इसमें हमें इन पेंटिंग में दिखाई देता है। आपको यहाँ पर एक इमेज दिखाई दे रही होगी। तो यहाँ पर हमें ये जानवर देखने को मिलते हैं। और ये कौन सी जगह थी, ये फ्रांस में, फ्रांस की बात हो रही है। और यहाँ पर जो कलर यूज़ किए जाते थे वो आयरन और या फिर चारकोल का इस्तेमाल किया जाता था। और यहाँ पर ये इन पेंटिंग्स को कब बनाया जाता था, जब कोई ओकेशन हुआ करता था, जब कोई फेस्टिवल हुआ करता था, तब इनको बनाया जाता था। तो ये हमारे चैप्टर में इतना ही था। आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching. God bless you all.